Hello friends, मैं नितेश कुमार आपका आपके YouTube channel INVEST FOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो आज मार्केट में गिरावट हुई उससे रिलेटेड। अगर आपको याद हो और आपने अगर हमारी कल वीडियो देखी हो तो उस वीडियो में यहाँ पर मैंने आपको बता रखा था निफ्टी से रिलेटेड जब हमने यहाँ पर व्यू दिया था, ओके, मार्केट रिव्यू किया था, तो यहाँ पर मैंने साफ-साफ बोला था कि कल मार्केट यहाँ पर गिरती हुई नजर आएगी। On the basis of what मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि मार्केट गिरेगी, ये जो चार्ट पैटर्न बना था, ये जो कैंडल थी, इसके बेसिस पे बताया था कि यहाँ मार्केट में गिरेगी, इतनी गिरेगी। I was not aware about that, okay, and no one can predict कि यहाँ पर इतनी मार्केट गिर सकती है। बट हाँ, मार्केट में इतनी गिरावट हुई, क्या रीजन था? तो उसके पीछे रीजन था अमेरिकन बाजार। अमेरिकन बाजार में गिरावट हुई। अब रीजन अमेरिकन बाजार गिरने का क्या था? तो recession, okay, as well as यहाँ पर इन्फ्लेशन, यहाँ पर क-, काफी सारी बातें यहाँ पर चल रही है, रेट हाइक्स, अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट रीजन यहाँ पर लोग दे रहे हैं, उससे रिलेटेड यहाँ पर, अ, मार्केट गिरती हुई नजर आई। तो क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, और बहुत सारे इंडेक्सेस ने यहाँ पर अपने सपोर्ट को तोड़ा है, तो उससे रिलेटेड हम बातें करने वाले हैं, जानेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल INVEST FOREVER को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी हम यहाँ पर वीडियो डालें तो आपको ये वीडियो सबसे पहले यहाँ पर दिखे, यहाँ पर आप वीडियोस को देख के सीख सके और बाइंग सेलिंग की कोई भी रिकमेंडेशन किसी भी तरीके की नहीं है। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो अगर कल किसी ने हमारी बात मानी होती और किसी ने यहाँ पर शॉर्ट किया होता निफ्टी में, तो यहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर उनका पैसा बना होता। और यहाँ पर अगर देखें तो देखिए गैप अप ही लगभग अच्छा खासा यहाँ पर मिलता हुआ नजर आया था, तो किसी अच्छा खासा पैसा तो यहाँ पर गैप अप में ही बन चुका होता शॉर्ट करने पर। तो यही सारी चीजें हैं जो बताई जाती है on the basis of some facts. तो अगर हम यहाँ पर देखें अब मार्केट में क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर DOW JONES से शुरुआत करूंगा। ओके, तो यहाँ पर DOW JONES हम देखें तो यहाँ पर मार्केट में, आ, किस तरीके से यहाँ पर आप देखेंगे कि एक गिरावट थी। इस गिरावट में आ, मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था एक यहाँ पर सपोर्ट बन रहा है और इस सपोर्ट को यहाँ पर इसे टच करके ऊपर जाके एक, अ, यहाँ पर दिखाया था, बट यहाँ पर ये सस्टेन नहीं कर पाया। ये एक, अ, अगर बात करें फेक यहाँ पर रेजिस्टेंस को इसने तोड़ा, इसके बाद यहाँ पर नीचे आया और यहाँ पर अगर देखें तो आज की डेट में यहाँ पर ये अगेन एक सपोर्ट पे आ गया है और ये सपोर्ट अगर टूटा तो याद रखिए यहाँ पर एक गिरावट होती हुई नजर आएगी। जो ये गिरावट इसे सीधे के सीधे यहाँ कहाँ पर लेके जाएगी, सबसे पहले इस लेवल पर लेके जाएगी और फिर उसके बाद इस लेवल पर भी लेके जाती हुई दिखाई देगी उनतीस हजार आठ सौ के आसपास। तो इसके लिए आपको प्रिपेयर रहना है और थोड़ा सा ध्यान देना है। और ये ऐसा क्यों कह रहा हूँ, ऐसा कह रहा हूँ मैं इस बेसिस पे कि यहाँ पर अगर हम देखते हैं DOW JONES फ्यूचर्स देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि इन्होंने यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये जो गिरावट है आज के दिन में लगभग 228 पॉइंट की अभी लगभग गिरावट होती हुई दिखाई दे रही है। नीचे से सुधर गया है, ओके, नीचे से जाके यहाँ पर ऊपर आता हुआ दिखाई दिया है। तो ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव बात भी हो सकती है कि मार्केट आज के दिन में नीचे खुल के DOW JONES ऊपर बंद होता हुआ दिखाई दे और फिर उसके बाद यहाँ पर एक रैली होती हुई दिखाई दे सकती है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, इन्हीं सभी फैक्टर्स पे आपको ध्यान देना है। और अभी मार्केट को तेजी होने के लिए याद रखिए, मैं DOW JONES के हिसाब से बता रहा हूँ, बाकी निफ्टी के हिसाब से ही बताऊंगा। तो यहाँ पर देखिए तो बत्तीस हजार छह सौ इक्यासी को जब तक ये निकाल रही तब तक मार्केट में तेजी नहीं होगी, इस चीज को थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। सेम अगर हम बात करें NASDAQ, NASDAQ ने भी अगर आप देखेंगे तो अपना सपोर्ट तोड़, सपोर्ट को तो नहीं तोड़ा यहाँ पर, बट जिस तरीके से मार्केट में गिरावट हुई अगेन इसके लिए यही जो ये पॉइंट है ग्यारह सात सौ बारह, ये काफी सपोर्ट का काम करेगा और अगर ये टूटता है तो याद रखिए गिरावट अगेन देखी जा सकती है। तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रिपेयर रहिएगा। और फिर गिरावट कहाँ तक हो सकती है, गिरावट इन पॉइंट्स तक, मतलब ग्यारह हजार के आसपास यहाँ पर आ सकता है, छह सौ सात सौ पॉइंट की गिरावट हो सकती है। अब बात करते हैं हम अपने इंडियन इंडियन मार्केट की। तो देखिए निफ्टी में यहाँ पर गिरावट थी, तो यहाँ पर मैंने आपको कल भी बताया था कि एक चीज आपको यहाँ पर देखनी है, अगर आप देख रहे हैं तो मार्केट को, तो INDIA VIX, INDIA VIX देखेंगे तो लगभग यहाँ पर क्या होता हुआ दिखाई दिया, लगभग दस दस परसेंट की यहाँ पर जंप थी इसमें। और आप यहाँ पर देखेंगे इस पॉइंट को तो कहीं ना कहीं ये इसी को टच करके, ये जो ये रेजिस्टेंस है इसे ही टच करके यहाँ पर नीचे आया है। जब तक ये इसे होल्ड कर रहा है, ओके, इस रेजिस्टेंस को क्रॉस नहीं कर रहा तब तक all is well, okay. But अगर इस, इस रेजिस्टेंस को अगर इसने टच करके ऊपर निकल गया तो सत्ताईस, सत्ताईस पॉइंट तक ये जाता हुआ दिखाई देगा, साढ़े सत्ताईस पॉइंट, और धीरे धीरे करके फिर ये ऊपर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। और फिर मार्केट में यहाँ पर जब गिरावट होएगी तो केवल यहीं पर ही जाके शायद मार्केट में फिर गिरावट होती हुई दिखाई दे सकती है तैंतीस के आसपास। तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दे देना है। तो कोशिश रहेगी कि यहाँ पर मार्केट ना ऊपर जाए, नीचे आ रहे तो अच्छी बात रहेगी इस मार्केट के लिए, और फिर उसके बाद हमारा मार्केट ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो NIFTY 50 अगेन यहाँ पर कल जो कैंडल बनी थी on the basis of that हमने यहाँ पर आपको बताया था कि मार्केट में यहाँ पर गिरावट हो सकती है और गिरावट यहाँ पर होती हुई दिखाई भी दी और अच्छी खासी गिरावट हुई। बट यहाँ पर देखे तो अगेन यहाँ पर एक सपोर्ट के आसपास ही ये चलता हुआ दिखाई दे रहा है। जब तक इस सपोर्ट को ये होल्ड किए हुए है पंद्रह सात सौ पचपन, पंद्रह सात सौ पचास, जो कि आज यहाँ पर टच भी नहीं किया है इसने, पंद्रह सात सौ पचहत्तर के आसपास ही आया।
तो यहाँ पर जब तक इसे होल्ड किया हुआ है तब तक वेल एंड गुड, बट जैसे ही तोड़ देता है तो एक सपोर्ट और नजर आता है ये पंद्रह हजार छह सौ छिहत्तर के आसपास का। तो जब तक ये होल्ड दो सपोर्ट को होल्ड किए हुए है तब तक घबराने की जरूरत नहीं है। और बट अगर यहाँ पर ये सपोर्ट यहाँ पर टूटते हैं तो याद रखिए एक शार्प गिरावट हो सकती है जो इसे पंद्रह हजार पाँच सौ के आसपास, और फिर उसके बाद अगर और भी गिरावट होती है तो शायद यहाँ पर चौदह हजार का लेवल भी आप यहाँ पर बहुत जल्दी देख सकते हो। मैंने आपको कुछ दिन पहले एक बात बताई थी कि जब अगर ये लेवल आ गया तो याद रखिए फिर जो फॉरेनर है, जो एफ पी आईज है, मॉर्गन स्टैनली है, वो यहाँ पर इंडिया में आता हुआ दिखाई दे सकता है। क्यों? क्योंकि उन्हें वैल्यूएशन यहाँ पर जस्टिफाइड होती हुई दिखाई देगी। तो ये मेरा व्यू था निफ्टी से रिलेटेड। इसके अलावा हम बात करेंगे NIFTY MIDCAP की। ओके, यहाँ पर NIFTY MIDCAP से रिलेटेड बात कर लेते हैं। NIFTY MIDCAP में भी देखेंगे यहाँ पर गिरावट हुई। ओके, ऊपर ऊपर भी ये अगर बात करें एक रेजिस्टेंस ही यहाँ पर दिखाई देता है। इसके अलावा नीचे भी आप देखेंगे नीचे यहाँ पर आता हुआ दिखाई दिया, गैप अप ओपन होता हुआ दिखाई दिया, और जो एक कैंडल बनती हुई दिखाई दे रही है। ओके, ये कैंडल एक तरीके से इनसाइड, ये इनसाइड बार वाली कैंडल बनती हुई दिखाई दे रही है। ये इससे थोड़ा सा आपको यहाँ पर ध्यान देना है। ओके, और ये अगर हम देखें तो नीचे के लेवल यहीं पर ही दिखाई देता है सपोर्ट जो कि यहाँ पर प्रीवियस था, और अगर इसे यहाँ पर होल्ड जब तक होल्ड किए हुए है तब तक वेल एंड गुड है। बट अगर यहाँ पर चीजें ऊपर जाना है तो इस लेवल को इसे क्रॉस करना जरूरी है। इस लेवल को क्रॉस किया तो फिर इसके बाद ये लेवल इसके लिए रेजिस्टेंस यहाँ पर आता हुआ दिखाई देगा। तो क्या कहने का मतलब है? कहने का मतलब ये है कि सिंपली आपको कंसोलिडेशन यहाँ पर होता हुआ दिखाई देगा। इस रेंज में यहाँ पर अब निफ्टी फंसी हुई है, ऊपर नीचे इसी रेंज में होती हुई दिखाई देगी। जब इस रेंज को निकाल देगी याद रखिए एक तेजी होती हुई दिखाई दे सकती है इस Nifty small cap, mid cap as well as Nifty fifty में। तो यहाँ पर आपको ये चीजों पे यहाँ पर ध्यान देना है। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे आज की डेट में तो यहाँ पर भी देखिए एक डोजी बनती हुई दिखाई दी है। ओके, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी इस सेम यहाँ पर देखिए नीचे के लेवल में यहाँ पर ये इंटैक्ट है, जो लेवल पहले बताए थे वही लेवल यहाँ पर इंटैक्ट है, कोई अलग से लेवल नहीं बनते, इस चीज को याद रखिएगा। ऊपर के लेवल ये वाला था, इसे टच करके नीचे आया और यहाँ पर एक गिरावट होती हुई दिखाई दी। अब अगेन यहाँ पर ये इसके लिए सपोर्ट और ये इसके लिए रेजिस्टेंस है। जब तक ये इन दोनों लेवल को नहीं क्रॉस कर रहा तब तक यहाँ पर आ, इस रेंज के अंदर अंदर ये फंसा हुआ है एक तरीके से, ये समझिए। और अब बात कर लेते हैं कुछ इंडेक्सेस की, जैसे कि यहाँ पर हम बात करेंगे NIFTY IT की। NIFTY IT ने सपोर्ट तोड़ दिया है। ओके, यहाँ पर एक सपोर्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा था। ओके, उस सपोर्ट को इसने क्या कर दिया है, उस सपोर्ट को इसने तोड़ा, तोड़ के यहाँ पर नीचे निकला और नीचे निकलने के बाद इसने क्या किया, एक दूसरा जो सपोर्ट था उस सपोर्ट को यहाँ पर अपना सपोर्ट बना लिया। तो अगर हम यहाँ पर देखें, यहाँ पर एक सपोर्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा था।
यहाँ पर आप देखेंगे तो ये एक सपोर्ट था। ओके, इस सपोर्ट को इसने टच किया और यहाँ पर यहीं पर ही आपके अभी तक ये ठहरा हुआ है। अगर ये आज का लो अट्ठाईस हजार तीन सौ तीन सौ बावन, सॉरी अट्ठाईस हजार एक सौ तिरानवे का यहाँ पर अगर ये लो तोड़ता है तो यहाँ पर एक गिरावट देखी जा सकती है, जो इसे कहाँ पर लेके जा सकती है, जो इसे इस लेवल पर लेके जा सकती है, याद रखिएगा लगभग इस लेवल पर इससे लेके जा सकती है सत्ताईस हजार तीन सौ उनचास के आसपास। तो अच्छी खासी गिरावट यहाँ पर हजार पॉइंट की अगेन होती हुई दिखाई दे सकती है। बट मुझे नहीं लगता ज्यादा गिरावट होगी, बट अगर निफ्टी में गिरावट हुई तो ऑब्वियस सी बात है ये भी गिरता हुआ नजर आएगा। बट एक चीज बताना चाहता हूँ, NIFTY IT के जितने भी stocks है ये देखिएगा, उन वो अपने एक या तो पी के आसपास है या फिर पी के नीचे आ गए हैं, तो यहाँ पर जो वैल्यूएशन है जस्टिफाइड होती हुई नजर आ रही है। और जब ये शेयर भागते हुए नजर आएंगे तो NIFTY IT के stocks यहाँ पर आपको दोबारा रैली करते हुए दिखाई देंगे। और यहाँ पर जो थीम है वर्क फ्रॉम होम की या डिफरेंट डिफरेंट डिजिटल, डिजिटल की यहाँ पर जो फॉर्म चल रही है वो एक अलग ही यहाँ पर दुनिया में है। तो यहाँ पर अच्छे खासे जो पैसा बनेगा इसी सेक्टर में बनता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा NIFTY METAL की बात कर लेते हैं। NIFTY METAL देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसके लिए सपोर्ट का काम अभी करता हुआ दिखाई देगा। मैंने लास्ट टाइम जब यहाँ पर ये बना था मैंने आपको बताया था कि इसे होल्ड करके चीजें ऊपर जाएगी, बट ये भी बोला था कि ऊपर जाने पर इसके आसपास ही आके रुक जाएगी, उसके बाद नीचे आएगी। तो देखिए यहाँ तक भी नहीं गई, इधर ही ऐसे सीधे नीचे आती हुई दिखाई दे रही है। इस लेवल को इसे क्रॉस करना बहुत जरूरी है सत्तावन सत्तावन का, ताकि ये इस लेवल पे जाए। तो यहाँ पर निफ्टी इस, इसी इन्हीं रेंज के आसपास फंसी हुई है, सॉरी NIFTY METAL इसी रेंज के आसपास फंसा हुआ है। और अगर इस लेवल को यहाँ पर तोड़ता है तो एक एक गिरावट देखी जा सकती है। और जहां तक है बहुत बड़े चांसेस है कि यहाँ पर ये मेटल अड़तालीस हजार पचास के आसपास आके यहाँ पर ट्रेड करे, इस लेवल में आ, आ, इस वाली रेंज में और इस वाले जो लेवल है ये इस रेंज में आके फंस सकती है, फिर ऊपर जाने की कोशिश कर सकती है। तो आपको यहाँ पर भी ध्यान देना है। इसके अलावा हम बात करेंगे निफ्टी एफएमसीजी की। तो निफ्टी एफएमसीजी की अगर हम यहाँ पर बात करें, यहाँ पर ये सही भी चल रहा है और नहीं भी चल रहा है। ओके, इस चीज को आपको ध्यान में देना है। यहाँ पर देखेंगे जब तक ये इस लेवल को यहाँ पर क्रॉस नहीं करेगा, ओके, अड़तीस हजार सात सौ बयासी के लेवल को यहाँ पर क्रॉस नहीं करेगा, लगभग हजार पॉइंट यहाँ पर ऊपर जाके यहाँ पर क्लोजिंग नहीं देगा, तब तक एक तेजी अभी तक फिलहाल में नहीं होने वाली है। इस चीज को थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अकॉर्डिंग टू डेथ अगर हम यहाँ पर देखें, आपको उसके हिसाब से यहाँ पर शेयर को भी चूज करना है और उसी हिसाब से आपको यहाँ पर ट्रेड ले, लेते हुए नजर आएंगे। और नीचे के लेवल की बात करें, नीचे का लेवल यहाँ पर पैंतीस हजार आठ सौ सत्ताईस यहाँ पर इंटैक्ट है। तो नीचे का सपोर्ट, ऊपर का रेजिस्टेंस, ओके, दोनों का दोनों यहाँ पर आपको बता दिए, तो इसी के हिसाब से आप काम करिएगा। क्यों आप अगर ये इसमें तेजी भी होती है तो याद रखिए शायद इस लेवल को टच करके नीचे आ जाए या इस लेवल को तोड़ के ऊपर आ जाए। इसी तरीके से यहाँ पर सारी पॉसिबिलिटीज के हिसाब से ही काम किया जाता है। निफ्टी ऑटो की बात करें, निफ्टी ऑटो में भी देख सकते हैं ये इस लेवल तक गया, फिर यहाँ पर नीचे आया। मैं हमेशा बोल रहा हूँ कि जितने भी INDICES है, जितने भी stocks है, क्या कर रहे हैं वो यहाँ पर हायर लोज बना रहे हैं। ओके, यहाँ पर देखिए हाई बनाया, फिर उसके उससे छोटा लो हाई बनाया, फिर उससे छोटा हाई बनाया, अगेन यहाँ पर इससे छोटा हाई बनाया और यहाँ पर हायर हायर लोज और लोअर लोज बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। मतलब चीजें यहाँ पर नीचे आती हुई दिखाई दे रही है। तो जिसकी अर्निंग अच्छी आ रही है, अगर ट्रेड लेना है तो केवल उसमें लीजिएगा। आगे चल के एक लिस्ट है जो आप बना सकते हैं अच्छे अच्छे रिजल्ट की। ओके, लगभग मेरे पास अगर मैं बात करूं तो लगभग 200 प्लस ऐसे stocks मैंने यहाँ पर छाने हैं जहां पर अच्छी अर्निंग आती हुई दिखाई दी है, जो कि अच्छे खासे भाग भी लिए है, कुछ यहाँ पर नीचे भी है, कुछ ऊपर जाके नीचे आ गए हैं, अलग अलग तरीके से यहाँ पर बिहेव करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ओवरऑल यहाँ पर अगर हम बात करें, यहाँ पर फार्मा भी है, रियलिटी भी है, बैंक भी है। ओके, निफ्टी बैंक और देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पर निफ्टी बैंक एक मिनट दीजिए। हम्म तो निफ्टी बैंक अगर हम यहाँ पर देखते हैं, निफ्टी बैंक में यहाँ पर सपोर्ट पे चल रही है। ओके, ये इसका एक बेहतरीन सपोर्ट है, जब तक इसे होल्ड करा हुआ है तब तक फाइन, बट अगर इसे यहाँ पर तोड़ देता है तो याद रखिए यहाँ पर इसका एक सपोर्ट नजर आएगा और इसे भी तोड़ देता है तो यहाँ पर एक नजर आ सकता है। तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि जिस तरीके से गिरावट हो ली है, मुझे नहीं लगता ज्यादा यहाँ पर गिरावट होगी, इसी रेंज में यहाँ पर फंस के चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई दे सकती है। तो यहाँ पर यहाँ तक चीजें आके दोबारा प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है, बट वो आपको देखना होगा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो कहने का मतलब क्या है, बिल्कुल भी आपको चीजें यहाँ पर बेचने की जरूरत नहीं है, आपने पोर्टफोलियो को बस रिव्यू करने की जरूरत है। अगर कोई बेकार स्टॉक है और 40-50% गिर चुका है तो मोस्टली 40-50% अच्छे अच्छे stocks भी गिर चुके हैं, तो वहां पर आप प्रॉफिट बुक करके ओके उनमें यहाँ पर शिफ्ट हो सकते हैं। ये एक गुड आइडिया हो सकता है। अदरवाइज आप होल्ड करना चाहते हैं तो होल्ड करिए, वेट करिए, छह महीने एक साल डेढ़ साल का शायद टाइम लगेगा लगेगा और उसके बाद जब चीजें भागेंगी तो आपका प्रॉफिट में भी आएगा, उसके बाद चीजें ऊपर भी जाएंगी। तो यहाँ पर आपने जब दो हजार बीस में इक्कीस में अच्छे पैसे कमाए, बाईस ने आपको एक सबक दिया ओके, और आपको चीजें समझाई कि आपको केवल आपको तेजी तेजी में ही नहीं रहना है। आपको यहाँ पर जब तेजी हो रही है, आपके stocks एक, एक लेवल पर पहुंच रहे हैं, तो आपको वहां पर प्रॉफिट बुकिंग भी करनी है। ओके, काफी लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग नहीं करी, हम भी यहाँ पर कुछ stocks में यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग नहीं कर पाए, बट कोई इशू नहीं है, बट अच्छे स्टॉक है वो over the period of time बात करें तो ऊपर जाते हुए दिखाई देंगे। तो हमें मार्केट से सीखना है। ओके, हम मार्केट को टाइम नहीं कर सकते, लाइक कोई भी नहीं कर सकता, मार्केट सुप्रीम है, आपको भी पता है, मुझे भी पता है और सबको पता है। तो जज नहीं करना है, जस्ट सिंपली हमें अपने इंटेलेक्चुअल को यहाँ पर बढ़ाना है, मार्केट को सीखना है और सीख के यहाँ पर पैसे कमाने हैं, दैट्स IT. तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल INVEST FOREVER को यहाँ पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट और जितना हो सके सपोर्ट करिएगा। So thank you so much, God bless.